हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं आमलेट बनाने की रेसिपी। इसको हमने कैसे बनाया है हम आपके साथ पूरा शेयर करेंगे। आप लोग वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब भी करें फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमने ले लिए हैं चार कच्चे अंडे, हमने हरी धनिया छोटे टुकड़ों में काट ली है और हमने दो बड़े टमाटर ले लिए थे, इनको भी हमने छोटा छोटा काट लिया है। दो प्याज, लहसुन और हमने चार से छः हरी मिर्ची भी ली है और सबको छोटा छोटा टुकड़ा करके हमने काट लिया है। और अब हम चारों अंडों को फोड़ करके पेस्ट तैयार करेंगे। तो पेस्ट हम किस तरह से तैयार करेंगे, हम चारों अंडों को फोड़ लेंगे और इसी में सारा मटेरियल हम मिक्स कर देंगे। तो देखिए आपको कैसे करना है, आप सभी लोग देखिए। ये हमने सारा मटेरियल इसी घोल में डाल दिया है, धनिया भी हमने डाल दिया है और अब हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। इसका बढ़िया सा घोल तैयार करेंगे, नमक डालेंगे और हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे मसाला। तो ये मसाला हमने घर पर ही तैयार किया है। यही मसाला हम सूखी सब्जी बनाते हैं तब भी यूज़ करते हैं और वही मसाला हम आमलेट बना रहे हैं तो इसमें भी हम डालेंगे। इसमें हमने लिया है धनिया, जीरा और लाल मिर्ची, जो कि हमने पहले से पीस के रख लिया था। तो बहुत पतला हमने इसको नहीं पीसा था, थोड़ा मोटा ही है हमारा ये मसाला। आपको अगर गरम मसाला पसंद है तो आप गरम मसाला भी इसमें डाल सकते हैं। तो हमने गरम मसाला नहीं लिया है क्योंकि हमें आमलेट में गरम मसाला अच्छा नहीं लगता, इसलिए हमने नहीं डाला है। और अब हम तवे को गैस पे रख देंगे। जब तवा हमारा गर्म हो जाएगा तो हम इस पर थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल को भी हम गर्म होने देंगे। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तब हम चमचे से तवे पर आमलेट बनाएंगे, तवे पे डाल देंगे और इसको आमलेट का आकार दे देंगे। देखिए हम कैसे आमलेट का आकार दे रहे हैं। चारों तरफ से ये बराबर होना चाहिए, मटेरियल हमारा कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आमलेट हमारा टूट जाएगा और खाने में तो अच्छा लगेगा लेकिन देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो देखिए ये हमने चारों तरफ से घुमा घुमा के अच्छे से इसको पका लिया है और अब हम इसको पलट देंगे। नीचे से ये हमारा पक चुका है और ऊपर से भी अब हमारा पक जाएगा पलटने के बाद।
किनारे किनारे से हम चम्मच से थोड़ा थोड़ा सा तेल डाल देंगे। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकती हैं। हमने सरसों का तेल लिया है फ्रेंड्स। तो देखिए आमलेट ये हमारा अच्छे से पक चुका है और अब हम इसको किसी बर्तन में निकाल लेंगे। इसको पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है। इसमें कोई झंझट नहीं होता है, ये बहुत जल्दी फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। तो आप इसको जब भी मन चाहे तब बना सकते हैं। आपके पास कम समय है तो भी आप इसको बहुत आसानी से और बहुत ही जल्दी बना सकते हैं। इसी तरह से हम आगे भी बना लेंगे। तीन चार आमलेट हमको बनाने हैं तो हम सारे इसी क्रम से बनाएंगे। तवे पे हम जितना मटेरियल डालेंगे वो बराबर रहेगा, मोटा पतला नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। तो आपने देखा कि हमने झटपट आमलेट बनाकर तैयार कर दिया। अगर रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप हमारे सभी वीडियो देख सकें। हमारी वीडियो को पूरा वॉच करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।